KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं National Dastak. आ, सबसे पहले आज आ, मैं चाहूँगा, एक दिन लेट हूँ ज़रूर हूँ, लेकिन मैंने कल भी कोशिश की थी कि एक अधिकारी अगर बहुजन समाज का हो और वो समाज को कंट्रीब्यूट करना चाहता हो, जो बाबा साहब ने कहा था पे बैक टू सोसाइटी, तो देश में कितना असर पड़ता है। बहुजन नायक भारत सरकार के पूर्व सचिव पी एस कृष्णन जी अब हमारे बीच नहीं हैं, उनको मेरा नमन। दस नवंबर को उनका महापरिनिर्वाण हुआ दिल्ली में। वो पी एस कृष्णन साहब एक आई ए एस नहीं थे। जब इस देश में OBC का इम्प्लीमेंटेशन हुआ, जब बीपी सिंह प्रधानमंत्री थे और रामविलास पासवान सोशल जस्टिस मंत्री बने, तो ये ऐसे आई ए एस थे, अगर ये ना होते तो सरकार गिर गई थी। तीस दिन में इन्होंने OBC आरक्षण को इम्प्लीमेंट किया, क्योंकि OBC थे और चाहते थे। मुझे याद है वह दिन जब academic forum for social justice की स्थापना दो हज़ार छह में हुई थी। दो हज़ार सात में हम लोगों के लंबे प्रयास से अर्जुन सिंह ने उस शिक्षा में पिछड़ों के लिए आरक्षण की घोषणा की थी। डीयू में पिछड़ों पर उस समय बहुत कम ही बा-, कम ही बात होती थी। कृष्णन जी ने हम लोगों को अर्जुन सिंह से इस पर चर्चा के लिए उनके आवास पर बुलाया था। उनका घर एक बड़े आयोजन में बदल गया था। मेरा भी भाषण हुआ था। अर्जुन सिंह का इसके लिए कितना विरोध हुआ था हम सब जानते हैं। पिछड़ों को आरक्षण दिलाने में कृष्णन जी की बहुत बड़ी भूमिका थी। आरक्षण ड्राफ्ट तैयार करने में भी उनका सहयोग मंत्रालय को मिला था। हम आपको हमेशा याद रखेंगे। अपूर्णीय क्षति, नमन। ये तस्वीर है कृष्णन साहब की और मैं चाहूँगा कि मेरे एडिटर जो हैं आपको हाफ विंडो में दिखाएं। एक आई ए एस जो बहुजन समाज से था, उसने पूरी कहानी बदल दी, काया पलट कर दिया। और इसलिए मैं कहता हूँ, मीडिया, ब्यूरोक्रेसी, जुडिशियरी, बिजनेस, इसमें जो टॉप लेवल के अधिकारी होते हैं, किसी भी ऑफिस में जो डायरेक्टर होता है, जो मंत्री होता है, जो सेक्रेटरी होता है, वही आपको आपके अधिकार को दिला सकता है। ये बात आपको समझना पड़ेगा। और इस देश में बहुजन समाज चपरासी बने, क्लर्क बन जाए, सब्जी बेचे, ठेला चलाए, ईंट भट्टा में काम करे, उससे किसी को आपत्ति नहीं है। आपत्ति है आपके पावर सेंटर्स पर जाने की, और यही आपके साथ नहीं होने दिया जा रहा है। तो ये कृष्णन साहब ने कितना काम किया कि सोचिए कि जो एक तो उन्होंने रिजर्वेशन की लड़ाई लड़ी, इम्प्लीमेंट किया, उसके बाद बीपी सिंह की सरकार थी, वो सरकार गिर गई लेकिन इम्प्लीमेंट हो गया। और उसके बाद आज उसका ये सब इसीलिए भी बता रहा हूँ कि आज बहुत ज़रूरी है। देखिए, आज JNU में दस रुपये का हॉस्टल चार्ज था, बीस रुपये का हॉस्टल चार्ज था, सौ डेढ़ सौ रुपये में खाना मिलता था बच्चों को। और गरीब से गरीब बच्चा जिसके पिताजी ठेला चलाते हो, मजदूर हो, नहीं कुछ करते हो, अगर वो अपनी पूरी पीढ़ी को बदल सकता था। JNU एक ऐसा संस्थान था, JNU जैसे हायर एजुकेशन, चाहे देश के किसी भी यूनिवर्सिटी कॉलेज से आप हायर एजुकेशन एमफिल पीएचडी कीजिए, और JNU एक ब्रांड था, जैसे आईआईटी है, आईआईएम है, जैसे उसमें से नौकरी बच्चे जब निकलते थे तो दुनिया के तमाम देशों में नौकरियां करते थे। और वहाँ नॉन स्कॉलरशिप भी था। अगर आपकी एमफिल में दाखिला है और आपने नेट क्वालिफाई नहीं किया, आपने जेआरएफ नहीं किया है, तो भी वहाँ सात हज़ार रुपये मिलते थे नॉन नेट स्कॉलरशिप, जिससे तीन हज़ार में वहाँ के बच्चे पढ़ लेते थे और दो हज़ार रुपये में वो घर भी मदद करते थे। और वो सत्तर परसेंट के करीब उसमें S C S T O B C की आबादी हो गई थी और उसको बंद कर दिया गया। ये सरकार कह रही है कि फीस बढ़ा रही है, उस फीस से मान के चलिए कि पचास करोड़ रुपए भी वो नहीं रेवेन्यू कर पाएंगे, लेकिन वो बहुजनों का अंगूठा काट लेंगे। वो बहुजनों को आने से रोकना चाहते हैं। जैसे ही सरकारी स्कूल ख़त्म होता है, जैसे ही सरकारी कॉलेज ख़त्म होता है, जैसे ही सरकारी यूनिवर्सिटी ख़त्म होती है, जैसे ही सरकारी नौकरियां ख़त्म होती है, जैसे इस देश में डेमोक्रेसी ख़त्म होता है, तो सबसे ज़्यादा नुकसान उसका जो है वो S C S T O B C minority को उठाना पड़ता है। और इसीलिए JNU पर ताला लगाया जा रहा है। आज प्रोटेस्ट हो रहा है, मैसिव प्रोटेस्ट हो रहा है। मैं दिल्ली पुलिस के तमाम लोगों से अपील कर रहा हूँ, कल आप भी पीड़ित थे, आप पर हमला हुआ था, आप इन आंदोलनकारियों पर तमीज़ से पेश आइए। आप, आप प्रोटेस्टर्स को प्रोटेस्टर समझिए, वो आपके बच्चे हैं, इसी देश के नागरिक हैं और वो आपके हकों की लड़ाई लड़ रहे हैं, क्योंकि कल आपके बच्चे भी वहाँ जाएंगे तो नोबेल लाएंगे। ये है JNU की खासियत। और मैं चाहता था, लालू यादव ने सात यूनिवर्सिटी खोली थी, अगर इस देश, उन्होंने चरवाहा विद्यालय भी खोला था, तब लोग हंस के मजाक उड़ाते थे। अगर चरवाहा विद्यालय नहीं होता तो हम जैसे लोग आज पत्रकारिता नहीं कर रहे थे, बकरी चराते थे, फिर उस स्कूल में जाते थे, वहीं से क ख ग घ समझा और वहीं से पढ़ने की ललक जगी। तो इस देश में जब सरकारी स्कूल बंद होने लगे तो समझिए कि बहुजनों के को शिक्षा से दूर रखा जा रहा है। तरीके अलग हैं। पहले साफ साफ कहा था कि स्कूल नहीं जा सकते, व्यापार नहीं कर सकते, शूद्र हो अछूत हो। जब बाबा साहब ने संविधान में अधिकार दिया तो उसे नया रास्ता चुना, सरकारी स्कूल ख़त्म कर दो, सरकारी कॉलेज ख़त्म कर दो, सरकारी नौकरियां ख़त्म कर दो, सरकारी संस्थाएं ख़त्म कर दो, क्योंकि उन्हें पता है कि इनके पास न ज़मीन है, न विरासत में बिजनेस है, न इनके पास कोई संपत्ति है। ये मजदूर बन के रह जाएंगे, जिसके पेट में अन्न नहीं होगा, दाना नहीं होगा, किताब खरीदने के पैसे नहीं होंगे बीस साल तक, वो कहाँ से पढ़ाई करेगा और आपको तोड़ के रख दिया जाएगा। इस देश में S C S T O B C minority के बच्चे का 95 परसेंट ड्रॉप आउट है। कोई पहली क्लास नहीं जाता है, कोई दूसरी क्लास में बाहर हो जाता है और कुछ साक्षर होके भी असाक्षर रह जाते हैं। और ये बड़ी कॉन्स्पिरेसी है। सरकारी अस्पताल इसलिए बंद कर दिए गए हैं कि बहुजनों के बच्चे हेल्दी ना हो जाए, स्वस्थ ना हो जाए। वो चाहते हैं कि इनकी संख्या कम रहे, ये पैदा होते ही मर जाएं। इस देश में ट्रांसपोर्टेशन की हालत ख़राब हो गई ताकि आप कहीं जा न सके। सरकारी स्कूल इसलिए बंद कर दिया गया क्योंकि आप पढ़ न सके। और ये सब तब समझ में आएगा जब आप हायर एजुकेशन में जाइएगा, जब आप JNU पहुंचते हैं, जब आप पीएचडी करते हैं, जब आप एमफिल करते हैं, और इसी से आपको रोका जा रहा है। ये हिंदू कह रहे थे शिवसेना और बीजेपी, आप देखिए कुर्सी के लिए कितनी लड़ाई है। तो ये सब कुर्सी की लड़ाई थी, आपको समझना पड़ेगा। और मैं फिर कह रहा हूँ, बाबा साहब ने जो कहा था कि संसद चलो, आपको मंदिर से ज़्यादा संसद में मिलने वाला है। उनके पंडित पुजारी संसद जा रहे हैं, आपको कहा जा रहा है कि आप चढ़ावा चढ़ाइए। आपको समझना पड़ेगा कि संसद में अधिकार है, अधिकार कहाँ मिलेगा, कानून का राज कहाँ से चला सकते हैं। और दो बड़े कट्टर हिंदू आज सीएम पद के लिए क्यों लड़ रहे हैं, बहुजनों को समझना पड़ेगा। और मैं S C S T O B C minority के नेताओं से अपील करता हूँ, एकजुट होइए, बहुजन समाज को मजबूत कीजिए। तो यकीन मानिए, अभी राम मंदिर का फैसला आया है, 370 खत्म हुआ है, अब बारी है हिंदू सिविल, सिविल कोड की, उसके बाद आरक्षण भी खत्म होगा। मैं चाहता हूँ इस देश में जो, जो SC ST को पॉलिटिकल आरक्षण है वो ख़त्म हो जाए, तब हमारे लोग संसद की देहरी तक नहीं पहुँच पाएंगे। इसलिए ख़तरनाक वक्त है, कब मुझे जेल में डाल दिया जाएगा मुझे नहीं पता। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ, मेरा कोई भी वीडियो आखिरी वीडियो हो सकता है, इसलिए। लेकिन एक बात का वादा कर रहा हूँ, जब तक सांसें चल रही हैं तब तक आपसे बात करता रहूँगा। बिगाड़ के डर से ईमान की बात छोड़ दूँ ये संभव नहीं है, क्योंकि बाबा साहब से हमने यही सीखा है। फूले, पेरियार, अंबेडकर, जगदेव बाबू, रामस्वरूप वर्मा, पेरियार ललई सिंह यादव, इनसे यही सीखा है। बुद्ध, कबीर, रविदास से यही सीखा है कि धरती पर जब तक रहो मानवतावाद, सच्चाई, इंसानियत के पक्ष में बात करते रहो। और इसलिए कह रहा हूँ, JNU की लड़ाई बहुजनों की लड़ाई होनी चाहिए, क्योंकि अगर वो भी बंद हो गया तो आपके पास कुछ नहीं बचेगा। सरकारी स्कूल, सरकारी कॉलेज, सरकारी अस्पताल बचाइए, क्योंकि हमारी हैसियत न जहाज़ चढ़ने की है न तेजस चढ़ने की है। सोचिए कि इस देश को आरक्षण खत्म करने के लिए सिर्फ पूरे देश को बर्बाद किया जा रहा है। आपको अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर देनी है, ये वीडियो कैसा लगा, मेरी राय कैसी लगी, आप अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर लिखिए, क्योंकि आपकी प्रतिक्रिया से ही मुझे पता चलता है कि बहुजन समाज की समस्याएं क्या है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।